Hello everyone, welcome to IASPCSCentre. This is Prashant Kumar. Friends, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ bpsc की आगामी मुख्य परीक्षा को ध्यान में रखते हुए मेंस से संबंधित एक महत्वपूर्ण प्रश्न के मॉडल आंसर को डिस्कस करूंगा। आज का जो हमारा मॉडल आंसर डिस्कशन का पॉइंट होगा वह bpsc syllabus के अंतर्गत GS paper 2 section 1 यानी कि indianpolity का जो सेक्शन है उसके अंतर्गत यह टॉपिक आएगा। ठीक है, आप सभी जानते हैं कि indianpolity सेक्शन के अंतर्गत bpsc के द्वारा जो मेंस में अब जो प्रश्न पूछे जा रहे हैं उसके ट्रेंड में काफ़ी ज़्यादा बदलाव आ चुका है। तो नए नए प्रश्न को, नए नए टॉपिक को नए क्लेवर में आप लोग लिखकर आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करें, तभी अब bpsc की आपकी तैयारी संपूर्ण हो पाएगी। ठीक है, तो आज का जो हमारा टॉपिक है वह indianpolity के अंतर्गत Party System यानी कि दलीय व्यवस्था से संबंधित होगा। ठीक है, लॉन्ग प्रश्न के अंतर्गत यह हमारा टॉपिक आएगा। प्रश्न हमने लिया है मॉडल आंसर डिस्कशन का, स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात से भारतीय दलीय व्यवस्था की प्रवृत्ति में निरंतर बदलाव देखने को मिल रहा है। यानी कि आपको बताना है कि उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी के बाद से किस प्रकार से दलीय व्यवस्था में बदलाव देखने को मिल रहा है। उन्नीस सौ सैंतालीस के समय जब भारत आज़ाद हुआ था तो लंबे समय तक एक दल का यहाँ पर शासन रहा है, और कौन सा दल था वो? इंडियन नेशनल कांग्रेस का लंबे समय तक केंद्र और राज्यों की राजनीति में वहाँ उसका प्रभुत्व रहा है। लेकिन किस प्रकार से उसके बाद गठबंधन की सरकारें आई और पुनः एक बार एक दलीय व्यवस्था की ओर किस प्रकार से देश बढ़ता चला जा रहा है, जहां पर बहुमत प्राप्त दलों का शासन है। तो ये ट्रेंड आपको यहां पर बतलाना है पहला सेक्शन में। दूसरा सेक्शन है, क्या आप इस कथन से सहमत हैं कि भारतीय राजनीतिक दलीय व्यवस्था एक बार पुनः एक दलीय शासन व्यवस्था की ओर अग्रसर हो रहा है, विश्लेषण करें। यानी कि क्या आप मानकर चलते हैं कि भारतीय राजनीतिक दलीय व्यवस्था है वह गठबंधन की राजनीति के दौर से बाहर निकलकर एक दलीय प्रभुत्व बहुमत की राजनीति की ओर बढ़ चला है, इस पर आपको टिप्पणी करना है, इस पर विश्लेषण करना है। ठीक है, तो यह प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है bpsc की मेंस एग्जामिनेशन के लिए। ठीक है, चूंकि यह करंट सेक्शन से संबंधित नहीं है तो आप चाहे उनहत्तरवीं का मेंस दे रहे हो या सत्तरवीं या इकहत्तरवीं का, कभी भी आपको मेंस देना हो, यह टॉपिक सदाबहार टॉपिक है और Party System से संबंधित प्रश्न अक्सर bpsc के द्वारा मुख्य परीक्षा में पूछा जाता है। तो यह प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है, नए डायमेंशन में यह प्रश्न हमने सेट किया है। अब इसका उत्तर कैसे लिखेंगे? उत्तर सबसे पहले आप इंट्रोडक्शन को लिखिए। इंट्रोडक्शन के बाद आप बताइए कि किस प्रकार से स्वतंत्रता के बाद से अभी तक दलीय व्यवस्था में बदलाव देखने को मिल रहा है। छह सात आठ पॉइंट में आप इसको, इसको लिख सकते हैं। इसके बाद बताइए कि किस प्रकार से गठबंधन की दौर से बाहर निकलकर, गठबंधन की राजनीति से बाहर निकलकर किस प्रकार से भारत है बहुमत वाली राजनीति की दौर में चला जा रहा है। अगर आप इस कथन से सहमत हैं तो इस पर सकारात्मक, नकारात्मक सारे पक्षों पर वर्णन करते हुए आपको विश्लेषण करना है। ठीक है, तो इस प्रकार से आज का मॉडल आंसर डिस्कशन का दो सेक्शन है, इन दोनों सेक्शन में उत्तर को आपको लिखना होगा।
इंट्रोडक्शन है, किसी भी देश की संवैधानिक व्यवस्था का निर्धारण उस देश विशेष में विद्यमान दल प्रणाली से होता है। संघात्मक प्रणाली वाले देशों में शासन के विभिन्न स्तरों के साथ साथ दल प्रणाली के विभिन्न स्तर दिखलाई पड़ते हैं। चूँकि यह प्रश्न Party System से है, दलीय व्यवस्था से है, तो इसका इंट्रोडक्शन में भी हमने दलीय व्यवस्था क्या होती है, दल प्रणाली क्या है, Party System क्या है, इसे दो सेंटेंस के माध्यम से हमने इसे समझाने का प्रयास किया। अब तुरंत हम लोग प्रश्न के पहले सेक्शन की ओर आ रहे हैं। हमने लिखा कि भारत एक बहुदलीय शासन व्यवस्था वाला राज्य है। यहाँ पर कई सारे राजनीतिक दल विद्यमान हैं। अगर आप देखेंगे राष्ट्रीय पार्टी में तो राष्ट्रीय पार्टी कई सारे ऐसे राजनीतिक दल हैं जिसे राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा प्राप्त है। अभी मेरे ख्याल से छह ऐसे राजनीतिक दल हैं जिनको राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा प्राप्त है, जैसे आईएनसी इंडियन नेशनल कांग्रेस है, बीजेपी है, कई सारे ऐसे दल हैं। ठीक है, तो सबका नाम आपको याद नहीं रखना है, लेकिन बताने का मतलब हो गया कि भारत में बहुदलीय शासन व्यवस्था है, कई सारे यहाँ पर दल हैं, कांग्रेस है, भाजपा है, जदयू है, आरजेडी है, टीएमसी है, सपा है, ठीक है, बीजद है, ठीक है, कई सारे राजनीतिक दल हैं, इसीलिए इसे बहुदलीय शासन प्रणाली कहा जाता है। यहाँ पर छह राजनीतिक दल, यहाँ पर छह होगा, ठीक है, छह राष्ट्रीय राजनीतिक दल तथा बहुत संख्या में क्षेत्रीय दल पंजीकृत हैं। ये राजनीतिक दल चुनाव में प्राप्त जनादेश के आधार पर शासन व्यवस्था का संचालन करते हैं। जिस किसी भी राज्य या केंद्र में जिस दल को मेजोरिटी प्राप्त होगी वह दल वहां पर शासन व्यवस्था का संचालन करेगा। विभिन्न राज्यों में जाति के संदर्भ में पहचान आधारित राजनीतिक दल, धर्म के आधार पर गठित राजनीतिक दल, क्षेत्रीय अस्मिता पर आधारित राजनीतिक दल भी बहुतायत मात्रा में विद्यमान हैं। केंद्र तथा विभिन्न राज्यों में समय समय पर विभिन्न राजनीतिक दलों के द्वारा प्रतिनिधित्व किया जाता रहा है। जैसे बिहार में देखेंगे तो कभी आरजेडी का शासन रहा है, कभी जेडीयू का शासन हो गया है, अभी महागठबंधन का दौर है। केंद्र में देखेंगे तो यूपीए का कभी शासन रहा है, कभी एनडीए का शासन रहा है और कभी थर्ड फ्रंट भी केंद्र में सरकार में शासन में रही है। ठीक है, तो हमेशा बदलती रही है यह प्रकृति। स्वतंत्रता प्राप्ति से लेकर वर्तमान समय तक में भारतीय राजनीतिक दलीय व्यवस्था में विभिन्न बदलाव देखने को मिले हैं, जिसे निम्नलिखित बिंदुओं के संदर्भ में रेखांकित किया जा सकता है। अगर आपके पास पॉइंट हो तो आप बुलेट देकर आंसर लिख सकते हैं, इसमें कहीं कोई किसी को दिक्कत नहीं होगी। ठीक है, बुलेट में लिखेंगे, छोटा छोटा पॉइंट बनाएंगे, छोटा एक्सप्लेनेशन करिए तो इससे आपका आंसर जो है काफ़ी इफेक्टिव हो पाएगा और इवैल्यूएशन भी अच्छे तरीके से हो पाएगा, क्योंकि एग्जामिनर को पढ़ने में अधिक सुविधा होगी। वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस अर्थात स्वतंत्रता प्राप्ति से लेकर उन्नीस सौ सड़सठ तक का काल, यानी कि उन्नीस से उन्नीस सौ सड़सठ तक का काल भारत में एक दल प्रधान का काल रहा है, सिंगल पार्टी डोमिनेंस का काल रहा है। इस चरण में केंद्र तथा लगभग सभी राज्यों में कांग्रेस के नेतृत्व में सरकार का गठन किया गया था। इस दौरान राजनीतिक दलीय व्यवस्था में व्यक्ति विशेष का प्रभाव विद्यमान था। इस समय आप देखेंगे कि किसका ज़्यादा प्रभाव रहा है, स्टार्टिंग फेज में नेहरू का ज़्यादा प्रभाव पड़ा है, और अगर पूरा कांग्रेस का शासन देखें तो नेहरू और इंदिरा का ज़्यादा इसमें प्रभाव रहा है। ठीक है, तो व्यक्ति विशेष का शासन रहा है और एक दल प्रधान रहा है। विभिन्न राज्यों में या केंद्र स्तर पर लगातार कांग्रेस का शासन रहा है। कब तक? उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी तक। ठीक है, दूसरा फेज उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी के पश्चात से दलीय व्यवस्था के अंतर्गत प्रतियोगी व्यवस्था का विकास हुआ। क्यों? क्योंकि गठबंधन की राजनीति का उदय विभिन्न राज्यों में हो जाता है। एक दलीय शासन व्यवस्था जो अब तक विद्यमान थी में बिखराव उत्पन्न हुआ तथा विभिन्न राज्यों में गैर कांग्रेसी सरकारों का उदय हुआ। यानी कि उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी तक पूरे भारत में विभिन्न राज्यों और केंद्र में एक ही दल थी, वह थी कांग्रेस। लेकिन उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी के बाद इस प्रवृत्ति में बदलाव हुआ और विभिन्न राज्यों में गैर कांग्रेसी सरकारें बनी। ठीक है, इसके कारण केंद्र राज्य संबंध में टकराहट उत्पन्न हुआ। स्वाभाविक है कि अगर केंद्र और राज्य में एक दल की सरकार होगी तो वहां पर कॉन्फ्लिक्ट नहीं उत्पन्न होगी, लेकिन जैसे ही एक जगह पे कांग्रेस और दूसरे जगह पे गैर कांग्रेसी या फिर दूसरे पार्टी की सरकार आएगी तो स्वाभाविक है कि केंद्र और राज्यों में समन्वय स्थापित करने में दिक्कत महसूस होगी। जैसे अभी हालत है बिहार का, यहाँ पर महागठबंधन की सरकार है, वहाँ पर केंद्र की सरकार है, बीजेपी की सरकार है, एनडीए की सरकार है, यहाँ पर महागठबंधन की सरकार है। अब दरभंगा एम्स को लेकर इसका विवाद जो उत्पन्न हो रहा है उस मामले से इसको जोड़कर आप समझने की कोशिश करिए। ठीक है, अगला उन्नीस सौ इकहत्तर से मार्च 1977 तक पुनः इंदिरा गांधी के करिश्माई व्यक्तित्व के कारण दलीय व्यवस्था एक दलीय शासन की ओर झुका। यानी कि उन्नीस सौ सड़सठ के बाद से थोड़े बहुत जिन राज्यों में गैर कांग्रेसी सरकारें बनी, लेकिन फिर उन्नीस सौ इकहत्तर से सतहत्तर होते होते पुनः एक दलीय शासन व्यवस्था की ओर भारत बढ़ चला था, जब तक इंदिरा गांधी का शासन रहा था। ठीक है, इसके बाद 1977 में केंद्र में पहली बार गैर कांग्रेसी सरकार का गठन हुआ। यह सरकार मोरारजी देसाई के नेतृत्व वाली जनता पार्टी द्वारा नेतृत्व किया गया। हालांकि यह सरकार ज़्यादा दिन तक नहीं रह पाई। केंद्र के साथ साथ विभिन्न राज्यों में भी गैर कांग्रेसी सरकारों का गठन हुआ। एक बार पुनः 1977 में पहली बार देखेंगे कि गैर कांग्रेसी सरकार का गठन 1977 में होता है मोरारजी देसाई के नेतृत्व में, और इसके बाद से फिर विभिन्न राज्यों में गैर कांग्रेसी सरकारों का उदय प्रारंभ हो जाता है। इसके पश्चात भारत में गठबंधन की राजनीति का दौर प्रारंभ होता है और 1990 के दशक में देखेंगे कि भारत में गठबंधन की राजनीति के कारण राजनीतिक अस्थिरता विद्यमान रहती है और इसी समय राजनीतिक अस्थिरता के कारण किसका उदय होता है? पीआईएल जनहित याचिका का उदय होता है। जुडिशियल एक्टिविज्म का उदय इसी के कारण होता है, क्योंकि राजनीतिक अस्थिरता का दौर था, सरकारें कोई काम कर ही नहीं पा रही थी, काम करती उससे पहले सरकार गिर जा रही थी और हर साल सरकार चेंज हो रही थी। इसके कारण न्यायपालिका को जनता की मूलभूत सुविधाओं को उपलब्ध कराने के लिए एक्टिव होना पड़ा और यही न्यायपालिका का एक्टिव होना जुडिशियल एक्टिविज्म, न्यायिक सक्रियता के नाम से जाना गया। ठीक है, तो इसके पश्चात 1990 में, 1990 के दशक में जो गठबंधन की राजनीति के कारण अस्थिरता उत्पन्न हुई, उसके पश्चात विभिन्न क्षेत्रीय राजनीतिक दलों के उदय ने विभिन्न राज्यों में राजनीतिक अस्थिरता के लिए जिम्मेवार गठबंधन की सरकार का निर्माण किया। अब देखेंगे कि कई सारे राज्यों में केंद्र के साथ साथ कई सारे राज्यों में विभिन्न छोटे छोटे क्षेत्रीय दलों का उदय हुआ। इसके कई कारण थे। पहला, मंडल कमीशन की रिपोर्ट आ चुकी थी, तो ओबीसी के आधार पर कई सारे वहां पे वोट में, जैसे आप बिहार का ही एग्जाम्पल ले लीजिए, नीतीश कुमार का उदय हुआ, लालू यादव का, रामविलास पासवान का, यूपी में मुलायम सिंह यादव का, इन सब का उदय होता है ओबीसी पॉलिटिक्स के कारण, कमंडल और मंडल की राजनीति के कारण। इसके अलावा 1990 के दशक में एलपीजी का उदय हुआ। एलपीजी के उदय के कारण मध्यम वर्ग का उदय हुआ और इन मध्यम वर्ग को अब रिप्रेजेंट करने के लिए कई सारे राजनीतिक दलों का उदय हुआ। तो यहाँ पर कई सारे राजनीतिक दल इमर्ज करते हैं और इसका कारण, इसका परिणाम हमें देखने को मिलता है कि गठबंधन की सरकार का उदय विभिन्न जगहों पर होने लगता है। केंद्र में 2004 से लेकर 2014 तक यूपीए वन और यूपीए टू, यूपीए का मतलब होता है यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस, हिंदी में कहा जाता है संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन का गठन कांग्रेस के नेतृत्व में किया गया। इसमें अनेक क्षेत्रीय दल विद्यमान थे। गठबंधन की सरकार होते हुए भी राजनीतिक स्थिरता इस दौर की विशेषता रही। हाँ, बेशक यूपीए वन और यूपीए टू में गठबंधन की सरकारें थी, कई सारे राजनीतिक दल थे, बिहार से इसमें आरजेडी शामिल हुआ था, ठीक है, कई सारे राजनीतिक दल थे, सपा शामिल था यूपी से, लेकिन इसके बावजूद देखेंगे कि ये दोनों सरकारें पाँच पाँच वर्ष तक सरकारें कार्य करी और लगभग स्थिरता प्रदान की, कहीं बीच में सरकार का गिरना नहीं, आ, सरकार बीच में नहीं गिरी और लगभग पाँच साल अपना कार्यकाल इसने संपूर्ण की। यानी कि गठबंधन की राजनीति तो थी, गठबंधन की सरकार तो थी, लेकिन राजनीतिक स्थिरता भी विद्यमान रही। हालांकि उनको सौदेबाजी की राजनीति इसे कहा जाता है। ठीक है, विभिन्न राज्यों में भी उदारीकरण के पश्चात विभिन्न क्षेत्रीय दलों का उदय होता है। वर्ष 2014 के पश्चात अब नई प्रश्न का सेक्शन को हम लोग आ रहे हैं। प्रश्न का पहला सेक्शन था स्वतंत्रता के बाद से किस प्रकार से राजनीति में भिन्नता देखने को मिल रही है। प्रश्न का दूसरा सेक्शन है कि क्या वर्तमान समय में एक दलीय व्यवस्था की ओर हमारा देश उन्मुख कर रहा है, उसका जवाब सुनिए। वर्ष 2014 के पश्चात से केंद्र में दलीय व्यवस्था के अंतर्गत नवीन प्रवृत्ति देखने को मिली। लंबे समय के पश्चात केंद्र में पूर्ण बहुमत के नेतृत्व में सरकार का गठन हुआ। हालांकि बीजेपी के नेतृत्व वाली केंद्र सरकार के अंतर्गत अनेक क्षेत्रीय दल भी विद्यमान हैं। सिंगल पार्टी को मेजोरिटी तो मिला, लेकिन अभी भी सरकार एनडीए की कही जाती है। क्यों? क्योंकि देखेंगे कि इस एनडीए में कई सारे दल हैं जिसका लीड किया जा रहा है बीजेपी के द्वारा, ठीक है। और सरकारें भी अभी भी देखेंगे कि कुछ दिनों पहले अब जब इंडिया गठबंधन बना था विपक्षी दलों के द्वारा, तो इसके पश्चात एनडीए की भी मीटिंग की गई और एनडीए की बैठक में नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में चुनाव लड़ने पर लगभग मुहर लगा दिया गया। यानी कि चुनाव बीजेपी अकेले नहीं लड़ रही है, उसके साथ कई सारे क्षेत्रीय दल मिलकर एनडीए, यानी कि सिंगल पार्टी को बहुमत मिला, लेकिन कई सारे दल मिलकर शासन चला रहे हैं। यही है गठबंधन की राजनीति, ठीक है। तो अनेक क्षेत्रीय दल भी विद्यमान हैं जो घटक दलों के साथ राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन राजग, यानी कि जिसे इंग्लिश में एनडीए कहा जाता है, नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस के नाम से जाना जाता है। हालांकि विभिन्न राज्यों में अभी भी गठबंधन की सरकारें विद्यमान हैं, अतः यह कहना अतिशयोक्ति होगी कि भारतीय एक दलीय व्यवस्था की, भारत जो है एक दलीय व्यवस्था की ओर बढ़ रहा है, ठीक है। सिंगल पार्टी को बहुमत अवश्य मिल रहा है, लेकिन अभी भी गठबंधन की राजनीति केंद्र में भी विद्यमान है। जैसे एग्जाम्पल के रूप में हमने एनडीए बताया। विभिन्न राज्यों का आप एग्जाम्पल लीजिए, बिहार का ही आप एग्जाम्पल ले लीजिए, यहाँ पर महागठबंधन की सरकार है, कई सारे राजनीतिक दल यहाँ पर सत्तारूढ़ पार्टी के हिस्सा हैं, तो कैसे कहा जा सकता है कि एक दलीय व्यवस्था की ओर हमारा देश बढ़ रहा है, ठीक है। कई सारे ऐसे देश हैं, अभी आप देखेंगे कि इलेक्शन होने जा रहे हैं, पांच राज्यों में इलेक्शन हो रहे हैं, इसके परिणाम आप देखेंगे कि कई राज्यों में किसी भी दल को स्पष्ट बहुमत नहीं मिल पाएगी, ठीक है। तो यह कहना अतिशयोक्ति होगी कि भारत एक दलीय व्यवस्था की ओर बढ़ रहा है, ठीक है। अब प्रश्न का दोनों सेक्शन यहाँ पर समाप्त होता है। अब संक्षिप्त रूप में हम लोग यहाँ पर निष्कर्ष को देखते हैं। निष्कर्षता यह स्पष्ट है कि स्वतंत्रता के पश्चात से दलीय व्यवस्था के अंतर्गत नवीन प्रवृत्तियां देखने को मिल रही हैं। स्वतंत्रता के समय जहां संपूर्ण देश में एक दलीय प्रभुत्व विद्यमान थी, वहीं वर्तमान में एक दलीय व्यवस्था विशेषता वाली शासन न होकर गठबंधन का दौर देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो आप स्पष्ट रूप से विश्लेषण करिए कि 2014 ईस्वी के बाद से भले ही एक दल को नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में बीजेपी भारतीय जनता पार्टी को फुल मेजोरिटी मिली, लेकिन इसके बावजूद वर्तमान समय में देखेंगे कि कई ऐसे मंत्री हैं जो बीजेपी के ना होकर एनडीए के घटक दल के मंत्री बने हुए हैं, ठीक है। तो कहीं ना कहीं अभी भी एनडीए का ही शासन है, एनडीए का शासन कहा जाएगा, क्योंकि मंत्रिपरिषद के हिस्सा जो हैं उसमें कई सारे ऐसे पार्टियां हैं जो बीजेपी के ना होकर एनडीए के घटक दल के हैं, ठीक है। तो प्रश्न जो था एनालिसिस करने के बाद यही निष्कर्ष निकलता है कि यह कहना अतिशयोक्ति होगी कि भारत एक दलीय व्यवस्था की ओर बढ़ रहा है। यही स्टेटमेंट आज के पूरे उत्तर का मेन निचोड़ होगा, ठीक है। इसको हमने विश्लेषण ऊपर की पंक्तियों में हमने करने का कार्य किया है। तो इस प्रकार से आज का जो प्रश्न था उसका मॉडल आंसर डिस्कशन समाप्त होता है। उम्मीद है कि इस प्रश्न को समझने में किसी को कोई दिक्कत नहीं हुई होगी। अगर किसी को कोई दिक्कत होगी तो आप कमेंट जरूर करें ताकि आपकी सारी समस्याओं का निराकरण हमारी टीम के द्वारा किया जा सके। ठीक है, उम्मीद है कि सत्तरवीं bpsc की तैयारी के लिए या उनहत्तरवीं की आप लोग तैयारी कर रहे हो, किसी भी bpsc की तैयारी कर रहे हो तो उसकी तैयारी में यह वीडियो काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद साबित होगी। और स्पेशली आप लोग जीएस पेपर टू पर स्पेशली फोकस करें, क्योंकि यही यह ऐसा सेक्शन है जहां पे मार्क्स बहुत कम आ रहे हैं, 110 नंबर भी आ रहे हैं और 150 नंबर भी आ रहे हैं। ठीक है, तो आप इस पर काफ़ी मेहनत करें। इसमें indianpolity का जो ट्रेंड चेंज हो रहा है उन सभी बदलते ट्रेंड के अनुसार मैं नए नए प्रश्नों को आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ, ताकि एग्जामिनेशन के समय आपको किसी प्रकार का कोई तकलीफ ना हो। आपकी भी जिम्मेवारी है कि हमारे इस यूट्यूब चैनल का लिंक डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप्स में अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, ताकि अधिक अभ्यर्थियों तक यह चैनल पहुंच सके और उनकी तैयारी में सहूलियतें प्रदान हो सके। फिर एक नए वीडियो के साथ मैं जल्दी उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you so much.